हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रही है Anabolite Mix, जो एक Virbac company का प्रोडक्ट आता है। इस Anabolite Mix के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा, जो कि एक Nutrition supplement है, जो कि आप अपनी गाय भैंस या जो बड़े पशु हैं उनको कितनी डोज देनी चाहिए, किस तरह की यदि आपके पशु में जो डिजीज़ हो जाती हैं तो आपको ये इसका प्रयोग करना चाहिए, या यदि आपके पशु में डिजीज़ भी नहीं है तो किस तरह के सिम्टम्स यदि आपके पशु में दिखाई दें तो उसमें आपको ये Anabolite Mix का प्रयोग करना चाहिए। और यदि आप इसकी ओवरडोज भी यदि आप अपने पशुओं को दे देंगे तो आपके पशु में क्या साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, क्या एनाबोलाइट आप अपने पशुओं को देंगे तो कितना फ़ायदा आपके पशु में हो सकता है, किस तरह के पशु को देना चाहिए, इस तरह के सभी के जो मैंने ये क्वेश्चन उठाए हैं इन सभी के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि जो ये Anabolite Mix आती है ये आपके पशु में क्या काम करती है। तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देखेंगे आज आपको एनाबोलाइट के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। क्योंकि मेरे पास इस तरह के कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर एनाबोलाइट के बारे में एक अलग से डिटेल से वीडियो बना करके हमें दे, तो आज आपको एनाबोलाइट के बारे में पूरी डिटेल से बताया जाएगा। देखो इसके अंदर कंटेंट्स हैं, वैसे तो दिखाई नहीं गए हैं, लेकिन इसके अंदर ग्लूकोजेनिक प्रिकोरस है और fortified with B complex vitamin and minerals का समूह है। कितनी मात्रा में डाला गया है वो अपने जो ब्रांड है वो उसको नहीं दिखाया गया है, ताकि ये पशु में क्या काम करता है, ये आपके पशु में बेनिफिट क्या देता है कि आपके पशुओं को हेल्थी व एनर्जी प्रदान करने के लिए इस Anabolite Mix का प्रयोग पशु में करवाया जाता है। देखो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह के जो पशु हैं, यदि आपके पशु में किस तरह के सिम्टम्स यदि देखने को मिले तो उसमें आप एनाबोलाइट का प्रयोग करना चाहिए। देखो ये क्या है कि एक Negative Energy booster है जो कि आपके पशुओं को एनर्जी प्रदान करता है, उस तरह के पशुओं को देना चाहिए। जैसे यदि आपके पशुओं की डिलीवरी हुई है और डिलीवरी होने के बाद में आपके पशुओं का जो दूध है वह डाउन हो गया है, या आपका पशु Negative Energy में चला गया है, या आपका पशु जिस प्रकार से खाना कम कर दिया है, खाना पीना कम कर देता है, यदि आपके पशुओं को भूख कम लगती है, या उस स्थिति के दौरान आप इसका प्रयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं। या यदि आपका पशु जो Ketosis डिजीज़ के अंतर्गत चला जाता है, कई बार यदि आपने देखा होगा कि आपके पशु में कीटोन बनना स्टार्ट हो जाता है। Ketosis के मतलब का कारण है कि यदि आपके पशुओं में जो खाना पीना जिस प्रकार से जो दाना मिश्रण है, बांट है, इस तरह का जो आपका पशु खाता नहीं है, देखा होगा कि आपके पशु ने जो सूखा चारा हरा चारा तो खा लेता है कई बार, लेकिन वो जो किसी भी तरह का दाना मिश्रण दे रहे हैं वो आपका पशु नहीं खा पाता है। तो उस स्थिति के दौरान आपको जो ये Anabolite Mix है ये आपके पशुओं को दी जाती है। उस स्थिति के दौरान आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। और किस तरह के रोग हो जाने पर किस तरह की डोज देनी चाहिए वह भी मैं आज आपको बताऊंगा, सही सटीक जानकारी आपको दूंगा, तो वीडियो को स्किप करके न देखें, पूरा देखें।
एक यदि आपके पशु में देखा होगा कि आपके पशु में फर्स्ट ब्यावत में दूध अच्छा था, लेकिन सेकंड ब्यावत में दूध आपके पशु में कम हो जाता है या अचानक कम हो गया है या दूध पहले जितना नहीं है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप अपने पशुओं को ये Anabolite Mix दे सकते हैं। उसमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। यदि ये आपका पशु कमज़ोर है, प्रेगनेंसी स्टेज में भी यदि आपका पशु कमज़ोर है या ब्याने के बाद में भी यदि आपका पशु कमज़ोर रहता है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है, तो उस स्थिति के दौरान आप इस न्यूट्रिशन फीड सप्लीमेंट का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। उन पशुओं में भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि आपके पशु बीमार होते हैं तो आपके जो डॉक्टर हैं वो आपको पर्ची पर लिख कर देते हैं कि Anabolite Mix आप उस पशु को पिलाएं, ताकि ये किसी भी तरह की जो बीमारी हो जाती है, जो मेटाबॉलिक डिजीज़ यदि आपके पशु में हो जाती है, जिस प्रकार से किसी भी तरह Ketosis है, मिल्क फीवर है या अदर यदि आपके पशु में है, दूध डाउन हो गया है, पीपीएच हो गया है या अदर जो बीमारी यदि आपके पशु में हो गई है, तो उस स्थिति के दौरान ये Anabolite Mix या जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो उनके साथ भी उन पशुओं को दिलाई जाती है, ताकि जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है उसके साथ अच्छा रिजल्ट देखने को मिले और पशु जल्दी रिकवरी ले, तब इस तरह का लिक्विड पशुओं को दिलाया जाता है। देखो इसकी डोज बताऊं तो डोज अलग अलग मात्रा में दी जाती है। जिस प्रकार से इसकी डोज पर डे के हिसाब से 100 एम एल से लेकर के 200 एम एल तक पर डे के हिसाब से दी जाती है। लेकिन किस तरह के पशुओं में किस तरह की डोज दी जाती है वो भी मैं आपको बताता हूँ। यदि आपके पशुओं में बहुत ही ज़्यादा यदि कमजोरी है, यदि ब्याने के बाद में यदि आप उसकी एनर्जी बढ़ाना चाहते हैं, जैसे यदि आपके पशु की डिलीवरी हुई है, तो आप इन्हें 200 एम एल एक साथ आप उस पशु को दे सकते हैं। लगातार 5 दिन उसकी डोज है। रही बात यदि आप अपने पशुओं का जो दूध है वो आप कंटिन्यूटी यदि उसका बनाना चाहते हैं या उसमें दूध कम है, पशु दूध कम दे रहा है, तो उसकी दूध की मात्रा को बढ़ाना चाहते हैं, तो उससे आप 100 एम एल डेली दे सकते हैं। 5 दिन से लेकर के 10 से 20 दिन तक आप इसका प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, तभी इसका प्रयोग है। यदि आप अपने पशुओं का दूध पहले की तुलना में थोड़ा हाई बढ़ाना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कि अपने पशुओं का दूध बढ़े, तो आप इन्हें 200 एम एल पर डे के हिसाब से वही लगातार 5 दिन से लेकर के और आगे तक कितने दिन भी आप 10 से 20 दिन तक आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशुओं में जैसे Ketosis बन गया है, यदि आपके पशु में Supportive Therapy के तौर पर यदि आप बस, तो उस पशुओं को आप भी 200 एम एल लगातार 10 दिन, जो पशु आपका बांट या दाना मिश्रण नहीं खाता है, तो उन पशुओं को आप 200 एम एल पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। उनमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में मिलेगा। यदि आपका पशु कमज़ोर है, बहुत ही ज़्यादा जिनकी बॉडी कमज़ोर रहती है, तो उसकी डोज है 100 एम एल पर डे के हिसाब से लगातार आप 10 दिन से लेकर के 20-25 दिन कंटिन्यूटी आप अपने पशुओं को ये Anabolite Mix है, ये आप अपने पशुओं को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब देखो मैं सही तरीके से बताऊं तो इसकी डोज जो यदि कमज़ोर हैं तो इन्हें आप 100 एम एल दें, और जो दूध बढ़ाने के लिए जो खाना पीना कम कर रहे हैं तो इन्हें आप 200 एम एल पर डे के हिसाब से दें, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रही बात इसका, इस तरह का कोई इस तरह का जो न्यूट्रिशन फीड सप्लीमेंट है, कोई इस तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यदि आप अपने पशुओं को दे देंगे, जैसे प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, नॉन प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, दोनों में ही आपके पशुओं में ये अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में देता है। जब भी आप अपने पशुओं को जो Anabolite Mix देते हैं तो आप इसे अच्छी तरह से हिला लें। हिलाने के बाद में इसके ऊपर जो एक ढक्कन आता है, ये 100 एम एल का आता है, तो इसे नाप के आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। रही बात जो ये 1 लीटर जो Anabolite Mix आती है, इसकी जो एम आर पी आपको दिख रही है, ये 1 लीटर में एम आर पी, हालांकि ये महंगा ज़रूर आता है Anabolite Mix, लेकिन आपके पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा है। पशुओं की भूख बढ़ाने, दूध बढ़ाने, कमजोरी को उठाने के लिए यदि आपके पशु में अचानक किसी भी तरह की यदि कोई दिक्कत हो गई है ब्याने के बाद में, तो उन पशुओं को आप दें, 100% आपके पशु में रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी तरह से यदि आपको जो साइड में दिख रही होगी एक बोवी चार्ज जो एक केरस कंपनी की आती है, इसके बारे में आपको एक आने वाले समय में एक डिटेल सी वीडियो मिलेगी कि ये पशुओं में क्या काम करती है, इसकी कितनी डोज देनी चाहिए। यदि आपको वीडियो चाहिए तो नीचे जाके आप कमेंट में भी लिख सकते हैं। रही बात, जब भी यदि आप इस तरह के जो न्यूट्रिशन फीड सप्लीमेंट का प्रयोग करते हैं तो इन्हें आप धूप में न रखें, ठंडी छांव में रखें, ताकि आपके पशुओं में अच्छा रिजल्ट देखने को मिले। यदि ये वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप ए, कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें। और मेरे जो नए चैनल हैं उस चैनल को भी आप Subscribe करें, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।